नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि vivo का कोई भी फ़ोन हो आपके पास, जैसे कि मेरे पास है vivo y73, आपके पास vivo का कोई भी लेटेस्ट फ़ोन हो जिसमें एंड्रॉयड 10 हो, 11 हो, 12 हो, तो आप किस तरह से auto system update को ऑफ़ कर सकते हैं। Auto system update off करने के लिए आपको अपने मोबाइल के सेटिंग में चले जाना है और सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे नीचे की तरफ स्क्रॉल कर लेना है। नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे ना तो आपको सिस्टम का ऑप्शन दिखता है। अब सिस्टम के ऑप्शन पे जब आप जाते हो तो आपको यहाँ पे नीचे में डेवलपर ऑप्शन दिखता है। अगर डेवलपर ऑप्शन ऑन नहीं होगा तो आई बटन से आप वीडियो देख लीजिएगा कि डेवलपर ऑप्शन को कैसे ऑन करते हैं। ऑन करने के लिए आपको अबाउट फ़ोन में जाके सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में जाके या बिल्ड नंबर पे 7 बार क्लिक करना होता है, है ना। इसके बाद आपको यहाँ पे दिख जाएगा। अब यहाँ पे जाओगे तो आपको डेवलपर ऑप्शन में जा कर के यहाँ पे आपको ऊपर की तरफ जाना है। Automatic system update आपका ऑन होगा तो आपको ऑफ कर लेना है। ओके, अब एक बार ऑफ हो गया, इसके बाद आप डेवलपर ऑप्शन को ऑफ कर दो, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से आपको यहाँ पे automatic system update off कर लेना है। इसके बाद अगर आप चाहते हो नॉर्मली सेटिंग से जो ऑटोमेटिक आपका सिस्टम अपडेट होता रहता है, तो इसके लिए आपको यहाँ पे सिस्टम अपडेट पे जाना होता है और यहाँ पे सेटिंग का आइकन पे जाना है और स्मार्ट अपग्रेड को भी आपको यहाँ पे अगर ऑन होगा ये तो आपको disable करके रखना है। ओके, और जब disable करके रखोगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा, तो इसको भी आपको disable करके रखना है, यानी कि वाईफाई पे ऑटोमेटिकली आपका जो पैकेज होगा ये अपग्रेड नहीं होगा। तो और यहाँ पे लोकल अपग्रेड का भी ऑप्शन आता है, तो यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से ये दोनों ऑप्शन और एक डेवलपर ऑप्शन वाला ऑप्शन बंद करके आप यहाँ पे auto system update को ऑफ कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।